Good morning students, YouTube channel India old age में आपका स्वागत है। आज हम आपको मौर्य साम्राज्य के प्रशासन एवं पतन के बारे में पढ़ाएंगे। तो देखिएगा, यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करें और परीक्षा उपयोग परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी आप प्राप्त करें। तो देखिए, पढ़ते हैं मौर्य साम्राज्य का प्रशासन। तो मौर्य साम्राज्य का प्रशासन पढ़ने से पहले बता देती हूँ कि हमने जो मौर्य वंश के शासक थे चंद्रगुप्त मौर्य, बिन्दुसार, अशोक महान, इन सब के बारे में अच्छे से डिटेल से पढ़ लिया है। तो आप पहले वाले वीडियोस में इन सब की इन्फॉर्मेशन देखिएगा। तो देखते हैं मौर्य साम्राज्य का प्रशासन। मौर्य साम्राज्य का प्रशासन पढ़िए, देखते हैं। शाही राजधानी पाटलिपुत्र के साथ मौर्य साम्राज्य चार प्रांतों में विभाजित था। अशोक के शिलालेखों से प्राप्त चार प्रांतीय राजधानियों के नाम तोसली जो पूर्व में, उज्जैन पश्चिम में, स्वर्णगिरी दक्षिण में और तक्षशिला उत्तर में थे। ठीक है, तो जो मौर्य शासक अशोक है उसके शिलालेखों के बारे में हमने पहले पढ़ा था। तो इन जो शिलालेख हैं इनसे हमें चार प्रांतीय राजधानियों के नाम मिलते हैं। तोसली पूर्व में थी, उज्जैनी पश्चिम में थी, स्वर्णगिरी दक्षिण में थी तथा तक्षशिला उत्तर में थी। संरचना के केंद्र में कानून बनाने की शक्ति राजा के पास होती थी। जब वर्णों और आश्रमों पर आधारित सामाजिक व्यवस्था अर्थात जीवन चक्र समाप्त होती थी तो तब कौटिल्य राजा को धर्म का प्रचार करने की सलाह देता था। पाटलिपुत्र की शाही राजधानी के साथ मौर्य साम्राज्य चार प्रांतों में विभाजित था। अशोक के शिलालेखों से प्राप्त चार प्रांतीय राजधानियों के नाम तोसली, उज्जैन, स्वर्णगिरी, तक्षशिला में थे। ये हमने पहले देखा। मेगस्थनीज के अनुसार साम्राज्य के प्रयोग के लिए साठ हजार पैदल सेना, तीस हजार घुड़सवार सेना और नौ हजार युद्ध हाथियों की सामरिक सेना थी। आंतरिक और बाह्य सुरक्षा के उद्देश्य के लिए एक विशाल जासूस प्रणाली थी जो अधिकारियों और दूतों पर नजर रखती थी। राजा ने चरवाहों, किसानों, व्यापारियों और कारीगरों आदि से कर लेने के लिए अधिकारियों को नियुक्त किया था। राजा प्रशासनिक अधिरचना का केंद्र होता था और मंत्रियों और उच्च अधिकारियों की नियुक्ति राजा करता था। प्रशासनिक ढांचा देखिएगा इस प्रकार से था। राजा को मंत्री परिषद अर्थात मंत्रियों की परिषद द्वारा सहायता प्राप्त होती थी, जिसके सदस्यों में अध्यक्ष और निम्नलिखित सदस्य होते थे। तो राजा होता था, उसके सहायता के लिए एक मंत्री परिषद होती थी और फिर जो मंत्री परिषद होती थी इसका एक अध्यक्ष भी होता था और अध्यक्ष के अंतर्गत जो जो अन्य कर्मचारी थे वो जो काम करते थे उनमें होता था युवराज, पुरोहित जो मुख्य पुजारी होता था, सेनापति जो प्रमुख कमांडर होता था, अमात्य जो सिविल सेवक और कुछ अन्य मंत्रीगण होते थे। तो राजा होता था, मंत्री परिषद होती थी और मंत्री परिषद में जो अध्यक्ष होता था और अध्यक्ष के बाद जैसे युवराज है, पुरोहित है, सेनापति है, अमात्य हैं, ये सारे प्रशासनिक व्यक्ति होते थे जो प्रशासन को देखते थे, जो एक प्रजा की सेवा के लिए उपस्थित होते थे, सारे कार्य को वो करते रहते थे, ठीक है। विद्वानों द्वारा दिए गए सुझावों के बाद मौर्य साम्राज्य को आगे चलकर महत्वपूर्ण अधिकारियों के साथ विभिन्न विभागों में विभाजित कर दिया गया था, जैसे राजस्व विभाग, सैन्य विभाग, जासूसी विभाग, पुलिस विभाग, प्रांतीय और स्थानीय प्रशासन, प्रादेशिका, नगर प्रशासन, जो महत्वपूर्ण अधिकारीगण भी होते थे इनमें, ठीक है ना। तो इस प्रकार से कई भागों में प्रशासन को कई विभागों में बांट दिया था। देखिएगा राजस्व विभाग, महत्वपूर्ण अधिकारीगण कौन होता था इसका? राजस्व विभाग का सन्निधाता, जो मुख्य कोषागार, समहर्त, राजस्व संग्राहक मुखिया। तो राजस्व विभाग से संबंधित जो अधिकारी थे वो सन्निधाता और समहर्ता होते थे, ठीक है। अगला आता है सैन्य विभाग। तो मेगस्थनीज ने सैन्य गतिविधियों के समन्वय के लिए इन छह उपसमितियों के साथ एक समिति का उल्लेख किया है। पहले का काम नौसेना की देखभाल करना, दूसरे का काम परिवहन और प्रावधानों की देखरेख करना था, तीसरे के पास पैदल सैनिकों, चौथे के पास घोड़ों, पांचवें के पास रथों और छठे के पास हाथियों के देखरेख की जिम्मेदारी होती थी। तो मेगस्थनीज के बारे में भी हमने पहले पढ़ा हुआ है, देखिएगा इसके बारे में। जासूसी विभाग, महामात्य पासारपा गुधा पुरुषों को नियंत्रित करता था, गुप्त एजेंट होता था। जासूसी विभाग में जो महामात्य पासारपा होता था वह गुप्त एजेंट होता था। पुलिस विभाग, जेल को बंदी गृह के रूप में जाना जाता था और लोक से भिन्न थी, जिसे चरका कहा जाता था। यह सभी प्रमुख केंद्रों के पुलिस मुख्यालयों में होती थी, ठीक है। प्रांतीय और स्थानीय प्रशासन अर्थात प्रादेशिका जो अधिकारी होता था वह प्रादेशिका कहलाता था। जैसे कि आधुनिक हमारा जो मजिस्ट्रेट होता है स्थानिक हो और स्थानिका प्रादेशिका के तहत कर संग्रह अधिकारी, दुर्गापाल किले के गवर्नर, अक अकक्षापताला महालेखाकार, लिपिकार, लेखक, गोपह लेखाकार आदि के लिए जिम्मेदार था। तो प्रादेशिका होता था वह आधुनिक मजिस्ट्रेट के, के की तरह से होता था। उसके अधीन जो स्थानिका होता था, जो दुर्गापाल होता था, जो अक्षापताला होता था, लिपिकार होता था, गोपह लेखाकार होता था, ये उसके लिए उसके प्रति जिम्मेदार होते थे, ठीक है। नगर प्रशासन, महत्वपूर्ण अधिकारीगण कौन कौन से थे नगर प्रशासन में? नगारका शहर प्रशासन का प्रभारी, सीताध्यक्ष, कृषि पर्यवेक्षक, समस्त अध्यक्ष, बाजार अधीक्षक, नवाध्यक्ष, जहाजों के अधीक्षक, शुल्काध्यक्ष, पथ कर के अधीक्षक, लोहाध्यक्ष, लोहे के अधीक्षक, आकाराध्यक्ष, खानों के अधीक्षक, पोतवाध्यक्ष, वजन और माप आदि के अधीक्षक होते थे। मेगस्थनीज ने छह समितियों का उल्लेख किया है, जिसमें पांच पाटलिपुत्र का प्रशासनिक देखभाल करती थी। उद्योगों, विदेशियों, जन्म और मृत्यु का पंजीकरण, व्यापार, निर्माण और माल की बिक्री और बिक्री कर का संग्रह प्रशासन के नियंत्रण में था। अब देखिएगा मौर्य साम्राज्य का पतन कैसे हुआ, क्या कारण थे? तो एक सौ चौरासी ईसा पूर्व में अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ की मृत्यु हो गई थी। बृहद्रथ की हत्या उसके ही सेनापति पुष्यमित्र द्वारा की गई थी। बृहद्रथ की मृत्यु के साथ ही मौर्य साम्राज्य का अंत हो गया। मौर्य साम्राज्य के पतन का कोई एक कारण निश्चित नहीं है, इसके पतन के पीछे कई कारण रहे हैं। देखिएगा, मौर्य साम्राज्य के पतन के कारण निम्नलिखित हैं। अयोग्य तथा निर्बल उत्तराधिकारी। तो मौर्य साम्राज्य के पतन का तात्कालिक कारण ये था कि अशोक की मृत्यु के बाद उसके उत्तराधिकारी अयोग्य तथा निर्बल हुए। अशोक की मृत्यु के बाद कोई भी ऐसा शासक नहीं था जो समस्त राज्यों को एक छत्र शासन व्यवस्था में संगठित कर सके। प्रशासन का अतिशय केंद्रीकरण। तो मौर्य प्रशासन में सभी महत्वपूर्ण कार्य राजा के प्रत्यक्ष नियंत्रण में होते थे। उसे वरिष्ठ पदाधिकारियों की नियुक्ति का सर्वोच्च अधिकारी प्राप्त अधिकार प्राप्त था। प्रशासन में जनमत का प्रतिनिधित्व करने वाली संस्थाओं का प्रायः अभाव सा होता था। सामान्य नागरिक हमेशा राजा के नियंत्रण में रहता था। राज्य व्यक्ति के पारिवारिक जीवन में भी हस्तक्षेप करता था। ऐसी शासन व्यवस्था में यदि राजा अच्छा होता तो प्रजा भी अच्छे से रहती और यदि राजा अत्याचारी होता तो प्रजा को भी कष्ट पहुंचाता। कहने का मतलब यही है कि प्रशासन राजा के हाथ में था। ठीक है। आर्थिक तथा सांस्कृतिक असमानताएं। मौर्य काल में आर्थिक एवं सांस्कृतिक स्तर की असमान असमानताएं विद्यमान थी। गंगा घाटी का प्रदेश समृद्ध था, जबकि उत्तर दक्षिण के प्रदेशों की आर्थिक स्थिति अपेक्षाकृत कम विकसित थी। गंगा घाटी की अर्थव्यवस्था कृषि प्रधान थी, जहां व्यापार व्यवसाय के लिए पर्याप्त अवसर प्राप्त थे और उत्तर दक्षिण के प्रदेशों में स्थिर अर्थव्यवस्था नहीं थी।
यहाँ पर व्यापार वाणिज्य की सुविधाएँ बहुत ही कम थी। अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग संस्कृति तथा अलग अलग भाषा का प्रयोग किया जाता था, जिससे लोगों में एकता का अभाव था। प्रांतीय शासकों के अत्याचार। मौर्य साम्राज्य में साम्राज्य से दूर के प्रदेशों में प्रांतीय अधिकारी जनता पर अत्याचार करते थे। इससे जनता मौर्यों के शासन के विरुद्ध हो गई। दिव्यावदान में इस प्रकार के अत्याचारों का विवरण मिलता है। सबसे पहला विद्रोह है तक्षशिला में बिन्दुसार के काल में हुआ था तथा उसने अशोक को उसे दबाने के लिए भेजा था। अशोक के वहां पहुंचने पर तक्षशिला वासियों ने उसे बताया, न तो हम राजकुमार के विरोधी हैं और न राजा बिन्दुसार के विरोधी हैं, किंतु दुष्ट अमात्य हम लोगों का अपमान करते हैं। ठीक है। करों की अधिकता। परवर्ती मौर्य साम्राज्य में देश की आर्थिक स्थिति संकटग्रस्त हो गई, जिसके परिणाम स्वरूप शासकों ने अनावश्यक उपायों द्वारा करों का संग्रह किया। उन्होंने अभिनेताओं तथा गणिकाओं तक पर कर लगाए। पतंजलि ने लिखा है कि शासक वर्ग अपना कोष भरने के लिए जनता की धार्मिक भावना जागृत करके धन संग्रह किया करते थे। वे छोटी छोटी मूर्तियां बनाकर जनता के बीच बिकवाते तथा उससे धन कमाते थे। मौर्यों के पास एक अत्यंत विशाल सेना तथा अधिकारियों का बहुत बड़ा वर्ग था। इन सभी के लिए राजा वित्त की व्यवस्था जनता पर करारोपण करके करता था। मौर्यों के जनता पर मौर्यों ने जनता पर सभी प्रकार के कर लगाए। अर्थव्यवस्था में करों की एक लंबी सूची मिलती है। इन सभी करों से सामान्य जनता का जीवन कष्टमय हो गया था। अशोक का उत्तरदायित्व है। मौर्य साम्राज्य के पतन के लिए कुछ विद्वान अशोक को उत्तरदायी मानते हैं। महामहोपाध्याय पंडित हरप्रसाद शास्त्री ने अशोक की अहिंसा की नीति को ब्राह्मण विरोधी बताया है, जिसके परिणाम स्वरूप अंत में चलकर पुष्यमित्र के नेतृत्व में ब्राह्मणों का विद्रोह हुआ तथा मौर्य वंश की समाप्ति हुई। अशोक द्वारा बौद्ध संघों को अत्यधिक धन दान में दिया गया, जिससे राजकीय कोष खाली हो गया। अतः इसकी पूर्ति के लिए परवर्ती राजाओं ने तरह तरह के उपायों द्वारा जनता से कर वसूल किए, जिसके परिणाम स्वरूप जनता का जीवन कष्टमय हो गया। तो इस वीडियो में हमने मौर्य मौर्य वंश के पतन के बारे में, मौर्य साम्राज्य का प्रशासन कैसा था, इन सब बातों के बारे में पढ़ा। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।